दोस्तो 2023 वो साल होगा जो बड़ा यादगार रहने वाला है कारण है यह भारत के लिए एक बड़ा ही महत्वपून साल है क्योंकि भारत 2023 अगर आप देखे तो अपनी manufacturing story लिखना स्टार्ट कर रहा है जी हां 2023 का डेटा सामने आ चुका है और made in इंडिया का डंका भी 2023 में यूस हुआ है दोस्तों यहां पर अगर मैं एक्सपोर्ट की बात करें तो अकेले आईफोन ने 65,000 करोड का आईफोन एक्सपोर्ट किया है दोस्तों यह नंबर्स बस शुरुआत है मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि 2027 तक दुनिया के हर दो में एक आईफोन भारत में बनन करने वाले अभी आपको ओवर्व्यू दे रहा हूं अगर आप देखें तो दो हजार तईस तक 20-25 प्रतिशत वह आईफोन प्रोड़क्शन आपल का फोन प्रोड़क्शन भारत में हुआ है अभी भी तीन चौथा ही फोन प्रोड़क्शन चाइना में ही हो रहा है लेकिन जिस प्रकार से ट्रिंड देखने मिल रहा है तो जिस प्रकार से हमने PLI स्कीम को बनाया है यह नंबर बढ़के 50 प्रतिशत होने वाला है यह क्लियर हो चुका है चाइना के पास जो आईफोन प्रोड़क्शन की बढ़त थी अब वो कम हो रही है इंडिया चाइना को प्राइजिंग है एपल ने एक लाख करोड का फोन प्रोड्यूस किया है इंडिया में जिसमें से अगर आप देखे तो 65,000 करोड के फोन एक्सपोर्ट किये गए हैं दोस्तों यहाँ पर एक लाख करोड का जो वैल्यू आ रहा है यह एफोबी है याने फ्रीट ऑन बोर्ड वैल्यू है मतलब दोस्तों यह वो वैल्यू है जब किसी प्रोड़क्ट की फैक्टरी में क्या कीमत है फैक्टरी से निकलते ही उस पर टैक्स लगता है जब डिस्ट्रिबूशन होता है तो रिटेलर होता है उसका कुछ मार्जिन होता है डीलर का मार्जिन होता है तो वो आने दो लात करोड के मार्केट वैल्यू का फोन प्रोडक्शन केवल आपल का हुआ है भारत में बहुत बड़ा है यह आखड़ा दोस्तों यहां पर आपको बताना चाहूंगा आपल के तीन प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं फोन के यहां पर तीनों के तीनों पॉटल आइफोन प्रोडक्शन भारत में फॉक्स कॉन अकेला करता है यह जो आप सरकल देख रहे हैं यह पाई चार्ट है इसमें दोस्तों 68% आप देख सकते हैं फॉक्स कॉन का है इसके बाद अगर आप देखे तो पीगा ट्रॉन है जिसके पास 18% प्रोडक्शन है और 58% वो एक्सपोर्ट करता है वही अगर आप देखें तो उसके बाद आप देखोगे कि पीगा ट्रॉन है जो की 80% एक्सपोर्ट करता है और विस्ट्रॉन ग्रुप आप पाऊगे वो तो भाई 96% एक्सपोर्ट ही कर रहा है क्यों क्योंकि प्रोडक्शन कम है अभी उसमें होने वाला है अगर हम आपल की बात करें तो उसके आइफोन के मॉडल्स जो है 11 12 13 14 15 यह सभी भारत में 2023 में बनाए गए हैं 65% आइफोन जो भारत में बने वो यूरोप यूएस या वेस्ट एशिया के मार्केट में गए हैं तो दोस्तों यह बहुत बड़ा नंबर है जो आ प्रोडक्शन लिंक्ट है अप इस साल अगर हंड्रेड एमाउंट अगर प्रोड्यूस कर रहे हो तो अगले साल 120 एमाउंट प्रोड्यूस करना होगा साथ साथ आपको अगले साल वो प्रोडक्शन को अंजाम देने के लिए इतना additional capital expenditure करना होगा तो यह तभी तक आपको प्रोड़ाना होगा तो एपल के तीन contract manufacturer ने जैसा मैंने आपको बताया Foxconn, Pegatron और Tata and Vistron तीनों के तीनों को ही PLI scheme का फायदा उठा रहा है और तीनों के तीनों ही PLI scheme से अगर आप देखे तो जितना requirement था export का उससे अधिक export कर दे रहे हैं जितना requirement था production का उससे अधिक produce कर दे रहे हैं तो कोई दिकत नहीं है यहाँ पे अगर आप देखें तो Chinese companies के साथ अकसर एक समस्या थी कि वो number fudge कर रहे थे PLI का फायदा उठाने के लिए यहाँ पे वैसा कुछ देखने नहीं मिल रहा है इसके सिवा PLI scheme का beneficiary Samsung भी है वो भी फायदा उठा रहा है इसके सिवा PLI का फायदा भारत नहीं देती है भारत नहीं दे रहा है कारण क्या है साफ साफ कहता है भारत की भाई जो Xiaomi का phone आप बना रहे हो वो 15,000 से उसकी कीमत कम है तो यह low cost mobile phone हम चाहेंगे अपने ही in house production हो जाए उसके लिए हम इस प्रकार का आपको incentive नहीं दे रहे तो Xiaomi का produce कर रहा है भारत FIH लेकिन वो PLI का फायदा नहीं उठा रहा है तो यहाँ पे दोस्तो PLI का तो जबर्दस्ट फायदा हुआ है साथ साथ मोबाईल फोन मार्केट भी आपको बता देता हूं financial 2023 की बात करें तो Apple पहला company बना जिसने 5 billion का export mark single brand से exceed कर दिया इसके इतना ही नहीं दोस्त का phone export किया है एपल का अगर हम इंडिया market share देखे तो वो भी बड़ा है 2018 में ये 2% हुआ करता था ये बढ़के अब 6% हो गया है numbers की बात करें तो ये 13,000 करोड करीबन 2018 में हुआ करता था लेकिन अब करीबन 50,000 करोड है 49,322 करोर्स वही अगर हम Samsung की बात करें तो उसका market share decline क किया है 2018 में ये 26% हुआ करता था ये अब 20% हो गया है लेकिन अगर हम numbers की बात करें mobile revenue की बात करें Samsung भारत में कितने का phone बिचा है तो वो 2018 में करीबन करीब 37,000 करोड था 37,349 करोड ये अब बढ़के 70,000 करोड रुपए करीबन हो गया है जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं तो mobile phone market भारत का बहुत बढ़ड़ा है तो Samsung का share भले decline किया है लेकिन numbers बहुत ज्यादा बड़े अभी भी है अपल के दोस्तों अगर हम देख लेते हैं कौन-कौन से component suppliers हैं भारत में दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखें तो चेंग यूई Precision Industry Company Limited है आंदरप्रदेश में स जानते ही है जाबिल इंकॉर्पोरेटेड महराष्टरा में आई है यूएस की company है एयरपॉड कंपोनेंट बनाती है एयरपॉड होते हैं दोस्तों कान में आपल का जो यह फोन है उसका जो प्लास्टिक बॉड़ी है यही company बनाती है पूने में बनाती है और फिर इसको व्य में वैसे ही आप देखे तो लिंगी आई टेक है चाइना की company है यह modules chargers adapters बनाती है on semiconductor corporation है यूएस की company है यह अगर आप देखे तो fortune 500 company है यह भी recent entry है तमिलनाडू में इसने अपनी factory बनाई है शेंजन है चाइना based company है जो कि अगर आप देखे तो उत्तर प्रदेश में स्थि वगेरा का distribution का component वगेरा बनाती है दोस्तों यहां पे चाइना की बहुत सारी companies है आप देख पा रहे होंगे तो इनके लिए हमने कुछ exception दिया था इन companies को हमने allow किया था कि यह इंडिया में आए अपनी production facility लगाए यह apple के साथ बातचीत करके हमने उसके क्योंकि apple के लिए यह चाइना में भी बनाया करते थे तो वहाँ पे भी इनके contract component suppliers थे तो उनको यहां पर हमने shift करवाया है तो इनके लिए special हमने कुछ arrangement रखा है इतना ही नहीं दोस्तों और भी बहुत सारे हैं शिंजन चाइना की company है सिन्वोड़ा चाइना की company है यह नॉइडा में स्थित है सब में skilled manpower की availability है wage rates relatively high हो गए है manpower shortage भी है तो इस वज़े से यहां पे हम high cost manufacturing लाना चाह रहे है electronics manufacturing दक्षिन भारत target किया जा रहा है वहीं उत्तर भारत जहां पे अगर आप देखें तो manpower surplus available है वहां पे आज भी आप देखोगे low cost manufacturing पर focus किया जा रहा है अभी उत्तर प्रदे पर जा रहा है बागी tourism बगेरा पर जा रहा है तो यह सब क्या है low cost industries है तो उसका कहीं ना कहीं यहीं इंडिया का भी अगर आप देखें तो demographic profile है उत्तर भारत skill अगर वहां पे देखें तो लेबर surplus है तो वहां पे low cost manufacturing कराएंगे दक्षिन भारत जहां पे अगर आप देखे तो relatively skilled manpower available हो गया है तो वहां high cost manufacturing कराएंगे तो इस प्रकार से भारत कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो अपने demographic difference का फाइदा उठाता हुआ देख रहा है अब दोस्तों यहां पे अगर आप देखें तो apple accelerator पे तो अब बस पैर दबाना शुरू किया है अभी तो accelerate शुरू हो रहा है आप देख सकते हैं दोस्तों चाइना में अभी भी तीन चौथा यह apple का फोन का production हो रहा है यह दोस्तों अभी भारत में 25 प्रतिशत हुआ है अगले साल यह 40 प्रतिशत होगा 27 दो हजार 27 तक 50 प्रतिशत का आखड़ा हम टेच करने वाले हैं चाइना से यह कम होता जा रहा है चाइना प्लस वन का भारी मार एपल खा रहा है सैमसंग भी आप देख सकते हैं वह भी 25 से 30 प्रतिशत सैमसंग के सारे फोन भारत में बन रहे हैं यह भी 2027 तक 40-45 प्रतिशत हो जाएगा अन्य फोन प्रोडूसर जो है वह अगर आप देखे तो इंडिया में बह बना रहे हैं इसको कही न कहीं इंडिया भी रिस्टिक्ट कर रहा है भारत में तेजी से इंडिया को अपना प्रोडूक्शन फैसिलिटी की तरह बनाते हुए देख रहे हैं और दोस्तों यहां पे जैसा यह नंबर्स हैं कुछ इसी प्रकार के न्यूज भी आपको देख र टाटा ने कहा है कि वो लार्जेस्ट आइफोन एसिंबली यूनिट बनाएगा जिससे एपल का इंडिया प्रोडूक्शन और बढ़ेगा टाटा जेस्ट अभी विस्ट्वान ग्रूप के साथ आया है तो बहुत तेजी से यह नंबर्स और आपको बढ़ता हुआ दिखेग स्टार्ट कीजिए तो कहीं नंबर्स आपल का इको सिस्टम इंडिया आता हुआ दिख रहा है तो आईफोन no doubt आपल का बहुत बड़ा पश है आईफोन को एंडिया में बनाने का और इतना ही नहीं दोस्तों यह बाकी mobile phones में भी आपको देखने मिलने वाला है दोस्तों अमी नहीं किया है तो क्रिप्या करके सब्सक्राइब करें और भी बहुत सारे वीडियो आपको दिख रहे होंगे बड़े ही इंट्रेस्टिंग वीडियो हैं आपको देख रहा होगा इसको जरूर देखें बहुत कुछ आपको उनसे भी सीखने मिलेगा मेक शूर वीडियो को भी अब लाइक करें और शेयर करें